Hello friend, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपको अनुशीलन प्रश्न कौशल या खोजक प्रश्न कौशल के बारे में बताऊंगा। इसे Khoj puran prashan Kaushal के नाम से भी जानते हैं। आपके कॉलेज में जिस भी नाम से पढ़ाया जाता हो आप उस प्रकार से उसका नाम आप लिख सकते हैं। अगर आप इसकी फाइल बना रहे हैं, यह सूक्ष्म पाठ्य योजना की बहुत ही महत्वपूर्ण कौशल होता है। इसमें हम बच्चों से केवल क्वेश्चन के माध्यम से ही प्रकरण के बारे में बात करते हैं। अगर आप फाइल बना रहे हैं तो सबसे पहले आप अपने विद्यालय का नाम लिखते हैं, उसके बाद छात्र अध्यापक का नाम लिखते हैं, उसके बाद आप दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि के लिए एक ओवरव्यू खाका खींचते हैं। इसको आपको ब्लैक बोर्ड पर भी लिखना रहता है, इसलिए आपको इसको अच्छे से लिखना आना चाहिए। आज मैं यहाँ पे विज्ञान विषय के लिए बात करूँगा और उप विषय है जीव विज्ञान, जिसका प्रकरण है रक्त खून। आज हम बच्चों से रक्त के संबंध में क्वेश्चन करेंगे और बच्चे उसका जवाब देंगे। और कौशल के घटक, जो Anushilan Kaushal होते हैं, इसके पांच घटक होते हैं। इन्हीं घटकों को ध्यान में रखते हुए ही हम बच्चों से क्वेश्चन करते हैं। पहला है संकेत देना, दूसरा है विस्तृत सूचना प्राप्ति, तीसरा है पुनः केंद्रीकरण, चौथा है पुनः प्रेषण और पांचवा है आलोचनात्मक सजगता। इन सभी कौशल के बारे में मैंने डिटेल से, जो कौशल के घटक हैं इनके बारे में मैं डिटेल से एक वीडियो बनाया हूं। मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। अगर आप अच्छे से इसको जानना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। पहला है संकेत देना। इसमें क्या होता है, अगर बच्चे किसी क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाते हैं तो आप उनको डायरेक्ट नहीं उत्तर बता सकते हैं, आप संकेत के माध्यम से ही उनको उत्तर बताने की कोशिश करते हैं। अभी आगे मैं क्वेश्चन के माध्यम से आपको इसको अच्छे से बताऊंगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन पे। अनुशीलन खोजक प्रश्न कौशल के प्रश्न। इसमें तीन कॉलम बनते हैं, क्रम संख्या, दूसरा छात्र अध्यापक कथन, तीसरा छात्र छात्रा के कथन। हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि आपके शरीर का कोई भाग कट जाए तो क्या होगा। तो बच्चे बताएंगे सर अगर कोई भाग मेरा कट जाए शरीर का तो उससे खून निकलता है। उसके बाद उस बच्चे को हम बैठा देंगे। पुनः दूसरा क्वेश्चन दूसरे बच्चे से पूछेंगे। हम पूछेंगे कि रक्त का रंग कैसा होता है। तो बच्चे बताएंगे सर रक्त का रंग लाल होता है। ऐसा तो है नहीं कि कोई बच्चा नहीं बता पाता है। अगर मान लीजिए नहीं बता पाएगा तो आप उसको संकेत के माध्यम से बताओगे कि प्रमुख रंग कौन से होते हैं। तो बच्चे बताएंगे लाल, नीला, काला। तो आप कहोगे ठीक, लाल जो होता है लाल रंग का रक्त हमारा होता है। उसके बाद हम तीसरा क्वेश्चन करेंगे, यदि शरीर में रक्त की कमी हो जाए तो क्या होगा। तो बच्चे इसका दो तीन जवाब देंगे। पहला तो मनुष्य बीमार हो जाएगा। आप पूछोगे थोड़ा और कुछ बताओ, तो कोई दूसरा बच्चा कहेगा सर अगर रक्त की कमी हो जाएगा तो आप मर भी सकता है। आप कहोगे सही बात है, मर भी सकता है। फिर आप बैठा दोगे उसको। उसके बाद हम चौथा क्वेश्चन करेंगे कि रक्त हमारे शरीर में कैसे प्रभावित होता है। तो बच्चे बताएंगे सर रक्त वाहिनियों द्वारा हमारे शरीर में रक्त प्रवाहित होता है, जिसको नस भी कहते हैं, क्योंकि आपके शरीर में देखिए बहुत से नस होते हैं। उन्हीं नक्शों के माध्यम से ही जो शरीर है हमारे बॉडी में इधर से उधर प्रवाहित होता है। उसके बाद हम बच्चों से पुनः क्वेश्चन करेंगे कि हमारे शरीर में रक्त की कितनी कोशिकाएं होती है। तो हो सकता है बच्चे बता भी दें या ना बता पाएँ, या दो तीन बच्चों को आपको खड़ा करके इसका जवाब निकालना पड़े। तो बच्चे बताएंगे सर तीन कोशिका होती है। तो आप पूछोगे उसका नाम बताओ, तो पहले बताएंगे बच्चे की आर बी सी लाल रक्त कणिका, डब्ल्यू बी सी श्वेत रक्त कणिका और तीसरा होता है प्लेटलेट्स। उसके बाद हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि हमारा रक्त लाल क्यों होता है, तो बच्चे बताएंगे सर आर सी बी के कारण हमारा रक्त लाल होता है। फिर उसके बाद हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि आर सी बी का और क्या काम है शरीर के लिए, तो बच्चे बताएंगे सर यह हमारे शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन करता है। जो आर सी बी होता है इसमें होमोग्लोबिन होता है और यह ऑक्सीजन को अपने में अवशोषित करके हमारे पूरे बॉडी में इसको पहुंचाता रहता है। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि डब्ल्यू बी सी का क्या काम है, तो बच्चे बताएंगे सर यह हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। अगर नहीं बता पाएंगे तो उनको और घटक जो दिए हैं उसके माध्यम से हम बताएंगे, संकेत के माध्यम से बताएंगे, किसी भी तरह उनको हम बताएंगे। उसके बाद नवा क्वेश्चन करेंगे कि रक्त का थक्का जमना किस कोशिका के कारण होता है, तो बच्चे बताएंगे जो प्लेटलेट्स होते हैं, प्लेटलेट्स कोशिका के कारण ही रक्त का थक्का जमता है। मान लीजिए अगर आपको कहीं कट जाता है तो थोड़ी देर बाद खून वहाँ पे जम जाता है, वह जो होता है प्लेटलेट्स कोशिका के कारण ही खून जमता है। अगर उसकी कमी रहती है तो आपका खून जल्दी बंद नहीं होता है। अनुशीलन खोजक प्रश्न कौशल में हम आठ से दस क्वेश्चन ही करते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करते हैं, क्योंकि जो सूक्ष्म पाठ योजना होती है वो पाँच से सात मिनट की होती है। इतना क्वेश्चन करने के बाद इस सभी क्वेश्चन के माध्यम से बच्चे रक्त के बारे में संपूर्ण जानकारी लगभग में प्राप्त कर लेते हैं। उसके बाद हम निरीक्षण तालिका बनाते हैं। इसमें कौशल के घटक और पहले चिन्ह लिखते हैं। जो निरीक्षक रहता है जितने कौशल का प्रयोग किए रहते हैं घटकों का, उसके लिए सही या गलत का निशान लगाता है। उसके बाद सुझाव आलोचना, अगर निरीक्षक को आपको शिक्षण में कुछ कमियां रहती है तो यहाँ पे अपने विचारों को व्यक्त करता है। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।